Good morning everyone. So आज है हमारे trip का डे टेन और हम लोग चल रहे हैं बस अब Delhi की तरफ। बस मॉर्निंग सिक्स थर्टी हो रहे हैं और मैं गाड़ी रेडी कर रहे हैं, हम लोग रेडी हैं जाने के लिए, तो चलिए चलें Delhi.
छोटी छोटी राहें मिलके कहीं दूर दूर मंजिल पर जाएगी, कभी छाँव छाँव कहीं धूप सताएगी। लंबी लंबी दूरी भी
और ये है उदयपुर का सुबह सुबह का नज़ारा। पूरा शहर अभी खाली है। हर सिटी में वैसे यही कहानी होती है, मॉर्निंग में तो इतना कुछ नहीं खुलता। हाँ, थोड़ा से जो विलेज एरियाज़ होते हैं वहाँ लोग जाग जाते हैं, ये हम लोगों ने रास्ते में नोटिस किया बहुत, क्योंकि एरियाज़ क्रॉस करे, इतनी लंबी जर्नी थी, सब देखा, कोस्टल रीजन और आ, ये घाट्स, then जो वो थे रेगिस्तान में, मतलब सारे जो गांव थे बेसिकली वो सब, मतलब सुबह सुबह आपको वहाँ सब जाके मिलेंगे, सब खुल जाता है, मार्केट्स एंड ऑल। लेकिन अब यही है कि देखिए शहर है तो थोड़ा सा टाइम लेगा। <laughs> क्यों मयंक?
हाँ, गांव वगैरह वाले इलाके में पता क्या है, जो हम मूवीज वगैरह में देखते हैं ना कि एक बहुत बड़ा बरगद का या पीपल का पेड़ होता है, उसके नीचे एक चौपाई से बनाई हो कि वहाँ पे सारे लोग सुबह सुबह आके बैठ जाते हैं और अपने दिनचर्या की बातें करते हैं ऐसे ही। तो वो हमने कई जगहों पे देखा गुजरात और राजस्थान के गाँव में कि जो गांव की एंट्रेंस होती है वहीं पे बहुत बड़ा पेड़ के नीचे ही सब बैठे हुए मिले हमें, चाहे सुबह के छः सात, क्या पता आपको अभी दिखे भी, लेकिन मतलब ऐसा हमने बहुत ज़्यादा ऑब्जर्व किया।
दिखेगा भी आपको।
है ये रास्ते, ऊंचे ऊंचे पहाड़ों पे जाके इस दिल की ख्वाहिशें यूं गुनगुनाएंगी, कहीं छाँव छाँव कहीं धूप सताएगी। लंबी लंबी दूरी भी यूं ही चलते चलते कम होती जाएगी, कभी छाँव छाँव कहीं धूप सताएगी। सफर अनजाना सा है, रास्ता बेगाना सा है, हर मोड़ मोड़ पे कुछ नया सा है, हर मोड़ मोड़ पे कुछ नया सा है। सफर अनजाना सा है, रास्ता बेगाना सा है, हर मोड़ मोड़ पे कुछ नया सा है, हर मोड़ मोड़ पे कुछ नया सा है।
वैसे तो शहरों में इतनी चहल पहल होती है, लेकिन सुबह सुबह का समय जब सब बंद है तो इतना शांत लग रहा है, किसी नॉर्मल गांव वगैरह से भी शांत है ना। जो हरियाली वाले इलाके होते हैं वहाँ बिल्कुल शांति होती है, सिर्फ पक्षी वगैरह की आवाज़ आएगी। बिल्कुल सेम वैसा ही लग रहा है यहाँ पे अभी निकलते हुए। ग्रीनरी तो बहुत है यहाँ भी अंदर, वेरी नाइस। ये सारे रेजिडेंशियल एरियाज हम लोग क्रॉस कर चुके हैं अभी। यहाँ भी हमें फ्लैट से ज़्यादा घर देखने को मिले हैं ना। फ्लैट्स अगर हैं तो थोड़ा सा आउटर एरियाज़ में है, लेकिन अंदर तो अगर आप देखेंगे तो सारे ज़मीन से घर ही हैं, पूरे एरियाज़ वैसे ही बसे हुए हैं। फिर बीच बीच में होटल्स आ गए, मार्केट्स आ गई, सेम वैसे ही। तो अब हम लोगों ने उदयपुर सिटी तो क्रॉस कर लिया है और हम लोग पहुंच गए हैं नेशनल हाईवे अट्ठावन पे। तो ये हाईवे टू हाईवे की जर्नी हमारी फिर से स्टार्ट हो गई है। <laughs> निकल गए हैं क्योंकि Delhi के लिए, तो अब बस स्टेट हाईवे, नेशनल हाईवे और फिर से स्टेट हाईवे, यही सफ़र चलता रहेगा आज। तो बने रहिए आप हमारे साथ देखने के लिए कि आज का सफ़र जो है फाइनल, दो डीज़ कवर करने के बाद अब थर्ड डी पे हम फाइनली वापस जा रहे हैं। थोड़ा सा डिफरेंट सी फीलिंग है, मतलब आप इतना लंबा घूम के आते हैं, कभी इतनी लंबी जर्नी की नहीं, स्पेशली बाय रोड। तो ऐसा होता है कि जब जा रहे होते हो तब तो बहुत एक्साइटमेंट होती है, है ना, आपको पता नहीं होता आगे क्या होने वाला है, कहाँ देखेंगे, क्या देखेंगे, कौन से पॉइंट्स एक्सप्लोर करेंगे, कैसे रहेगी जर्नी, तो वो सब चल रहा होता है दिमाग में। आप घर जा रहे हो तो माइंड रिलैक्स होता है कि ठीक है आप घर पहुंचना है, और फिर लेकिन थोड़ा सा एक होता है ना अंदर एक वो डिफरेंट सी फीलिंग कि यार घर जाके फिर से वही काम शुरू करना है, फिर से वही ऑफिस और फिर से वही, बट it is life.
तो ब्रेक्स तो चलते रहेंगे लाइफ में, आप ब्रेक ज़रूर लीजिए, वेकेशंस बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। इवन कि हमारे तो अब तो I T companies और सारे ऑफिसेज भी आपको इनकरेज करते हैं कि आप लीव्स लीजिए। पोस्ट कोविड तो उन्होंने ज़्यादा बोला because लोगों ने लीव्स छोड़ लेना कम कर दिया था वर्क फ्रॉम होम की वजह से कि चलो घर से ही काम हो रहा है तो भी ब्रेक की ज़रूरत नहीं है, it's relaxing only. But ऐसा नहीं होता, जब हम लोग घर से काम कर रहे होते हैं तब भी मतलब it's like आप पे प्रेशर तो होता ही है, आपके लिए वो कोई ऐसे रिलैक्सिंग वाला जर्नी नहीं होती। तो आपको ब्रेक्स लेने चाहिए ताकि चाहे छोटी छोटी हॉलीडेज़ ही हों, ज़्यादा टाइम नहीं है, वीकेंड के साथ छोटी हॉलीडेज़ प्लान कर सकते हैं, तो it will be very nice. वो क्या होता है, रिफ़्रेश हो जाता है आपका माइंड पूरा ना, तो आपको दोबारा से जब काम स्टार्ट करना है तो it will be a kick start for you कि ठीक है अब पता है कि we had a break, हमने एंजॉय किया अच्छे से खूब, और अब हम अपना काम फिर से एक नई ज़ील के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। तो अब वही करेंगे कल से। <laughs>
है बेहिसाबी, मन बावरा है तुझ पे रुका है माँ।
और अब हम लोग क्रॉस करने वाले हैं एक टनल, इसका नाम है Chirwa tunnel, smart city of lakes.
Last है।
बस उदयपुर के आउटर एरियाज़ को हम लोग क्रॉस करते हुए निकल रहे हैं। जैसे ये पहाड़ घाटियाँ कंप्लीट हो जाएंगी, हम लोग फाइनल हाईवे पे होंगे, तो बस वो उदयपुर की बॉर्डर होगा। So bye bye Udaipur.
तू मिला तो लगा जिंदगी मिल गई, छू लिया जब तुझे तो सांसें जल उठी। प्यार है इश्क है या है दीवानगी, हर जगह सिर्फ तू दिखे तेरी आशिकी। कभी मीठी मीठी कभी सुरमई सी घायल करे नजरिया, ना तू इस ज़मीं की ना है आसमां की, तेरी कौन सी नगरिया। मन बावरा है तुझ पे रुका है।
और अब आ गया हमारा आज का पहला टोल।
रंग गुलाबी नैना शराबी। माही ढोला मेरी सुनदा नी, करदा ए मन मर्जी। इन्ना क्यूट है बनाया तैनू कि रब ने तू हद कर दी। दे दे मैनू तू हੱਡ वाला कमरा, नी मेरा दिल करदा। वेख वेख तैनू के लगदा ए मैनू वे दिन वेले चन्न चढ़िया। मेरे मक्खना सोहने मक्खना
और अब हम लोगों ने टच किया है नेशनल हाईवे सेवन फिफ्टी एट। ये जाएगा रूट फ्रॉम भीलवाड़ा, भीलवाड़ा से होते हुए फिर हम लोग जयपुर और फिर वहाँ से शायद Delhi Mumbai expressway टच करेंगे। जयपुर साइड से ही क्रॉस हो जाएगा, वो वाला रूट नहीं ले रहे अजमेर और जयपुर वाला, तो हम लोग कोशिश करेंगे एक्सप्रेसवे वाले रूट से ही जाएं।
दा मैनू जचदा है ये डेडली मिसाइल वर्गा। अटैक करदा नहीं ओ बचदा, दिल तां मैं सांभ सांभ रखिया सी, नी तेरे उत्ते हारिया। वेख वेख ते चन्न चढ़िया।